सर, आज की एएसआई की रिपोर्ट जो आई है, क्या उसमें ऐसी चीज़ है जो बिल्कुल इस्टेब्लिश करती है कि वो मंदिर ही था, मस्जिद तोड़?
देखिए, एएसआई ने अपनी इस रिपोर्ट को देने में बहुत सारी डिटेल्ड साइंटिफिक स्टडी की है और उस साइंटिफिक स्टडी के आधार पे एएसआई ने रिपोर्ट दी है। वहाँ पे जो इंस्क्रिप्शन है, उस तथाकथित मस्जिद में एक इंस्क्रिप्शन भी मिला है। साथ ही साथ उस तथाकथित मस्जिद में जो खंबे मिले हैं वो हिंदू मंदिर के खंबे पाए गए हैं। जो वेस्टर्न वॉल है वो एएसआई ने हिंदू मंदिर की वेस्टर्न वॉल कही है। साथ ही साथ उसमें जो स्क्रिप्चर्स मिले हैं वो अलग अलग भाषाओं के हैं। महामुक्ति मंडप का उसमें जिक्र है, अलग अलग भाषाओं में उसमें इंस्क्रिप्शंस पाए गए हैं। और अल्टीमेटली एएसआई ने यही कंक्लूड किया है कि सत्रहवीं शताब्दी में यहाँ पे मंदिर तोड़ा गया है और जो यहाँ पे स्ट्रक्चर एग्जिस्ट करता है उससे पहले एक प्री एग्जिस्टिंग लार्ज हिंदू मंदिर था।
जी, ये कोई पत्थर भी मिला है जो बताया कि एएसआई ने लिखा है,
जी, मैंने वही बताया कि एक पत्थर मिला था वहाँ पे जिसको उन लोगों ने तोड़ दिया है और हम उस समय सर्वे के दौरान थे, वो आधा टूटा हुआ पत्थर वहाँ पे अभी भी रखा हुआ है और उस पत्थर में ये स्पष्ट रूप से मेंशन्ड है कि यहाँ पे मंदिर तोड़ी गई है और उस पत्थर का ओरिजिनल एएसआई के पास उन्नीस सौ पैंसठ में था, जिसकी एएसआई ने फोटोग्राफ भी खींची थी।
कई भाषाओं में कुछ लिखा हुआ मिला है।
मैंने बताया आपको कि तेलुगु, अलग अलग कन्नड़ लैंग्वेज और अलग अलग लैंग्वेजेस में वहाँ पे इंस्क्रिप्शंस मिले हैं, स्क्रिप्चर्स मिले हैं। साथ ही साथ हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियाँ भी मिली हैं, वो सब भी एएसआई ने जिला प्रशासन को हैंड ओवर कर दिया।
सर, ये कानूनी प्रक्रिया अब क्या होगी, अब क्या इसका इसका क्या निकालें?
अब इसके बाद नेक्स्ट हम सुप्रीम कोर्ट का रुख करेंगे और सुप्रीम कोर्ट में मांग करेंगे कि जो वज़ू टैंक का एरिया उसको खोला जाए।
अच्छा, इसका इस इस ये एविडेंस का क्या मतलब कहाँ पे आप दिखाएंगे इस एएसआई की जो एविडेंस?
एविडेंस बेनिफिट बेनिफिट्स कहाँ कहाँ मिले?
ये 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 जो एविडेंस है बहुत बेनिफिशियल एविडेंस है। कहाँ दिखाएंगे? अभी तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट वाराणसी में ही दिखाएंगे क्योंकि ट्रायल यहीं पे चल रहा है और उसके बाद जब आगे मामला यहाँ से कंक्लूड हो जाएगा तो आगे हायर कोर्ट्स में भी इसको पढ़ा जाएगा।
कोई कोई डेट भी है जिसमें ऑब्जेक्शन के लिए निर्धारित छः फरवरी, लेकिन मुस्लिम पक्ष तो लिंगर करेगा ही, जैसा कि आपका सबका है।
छः फरवरी छः फरवरी निर्धारित की गई है। अब देखिए मुस्लिम पक्ष क्या करेगा मैं ये नहीं बता सकता हूँ। जो अभी तक की लीगल प्रक्रिया और जो कोर्ट के ऑर्डर्स हैं मैं उसके बारे में ही आपको ब्रीफिंग कर सकता हूँ।
एक पिलर की भी बात है जो रिकंस्ट्रक्ट किया गया था, उस पर पेरिस और प्लास्टर।
मैंने आपको बताया कि वही मैंने वही बात आपको बताई कि एएसआई ने कहा है कि वहाँ पे हिंदू मंदिर के पिलर थे और उसी पिलर्स में से इमेजेस वगैरह हटा के उसका इस्तेमाल किया गया इस तथाकथित मस्जिद के लिए।
जी।
Thank you sir.